Pan card की आपको ज़रूरत हो और आपके पास Pan card ना फिजिकल में हो और ना Pan card का नंबर ही हो, यानी कि आपने Pan card के लिए अप्लाई ही नहीं कभी किया और सडनली आपको एक ज़रूरत पड़ गई कि आपको एक से दो घंटे के अंदर आपको Pan card देना है, तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या करेंगे? तो दोस्तों इसका भी सोल्यूशन अब आ चुका है 2021 के अंदर। अगर आपको कभी भी इस तरह का प्रॉब्लम क्रिएट होता है कि एक से दो घंटे के अंदर कहीं पे आपको Pan card का नंबर देना है, तो आप जो है ना physical pan card भी पा सकते हो और with in two hours PAN card का नंबर आपको आपके mobile number पर अवेलेबल हो जाएगा। आज की इस वीडियो में हम ये चीज़ सीखने वाले हैं कि किस तरह से हम दो घंटे के अंदर Pan card जो है या Pan card का नंबर जो है कह सकते हैं कि हम कैसे पा सकते हैं और विद इन सेवन डेज आपको physical Pan card जो होता है प्लास्टिक कार्ड वो आपके घर पर आ जाएगा, उस पर आपके फादर नेम और सिग्नेचर भी अवेलेबल होगा। प्यारे दोस्तों आप कैसे हो? आप देख रहे हैं मेरा YouTube Channel बात सोचने की, तो मोस्ट welcome है मेरे YouTube Channel के ऊपर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं और ये बताने वाला हूं कि आप Pan card जो है फिजिकल किस तरह से, वो भी प्लास्टिक Pan card कैसे घर मंगवा सकते हैं, वो भी सात दिनों के अंदर। और अगर आपको चाहिए कि दो घंटे के अंदर अंदर अगर आपको PAN Number देना है तो आपके mobile number पर या आपके laptop पर एक पीडीएफ आपके जीमेल पर सेंड कर दिया जाएगा, जिसमें आपका PAN Number पूरी details में आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। तो चलिए अब इस ट्यूटोरियल को हम सीखते हैं कि किस तरह से Pan card को घर बैठे मंगा सकते हैं।
अपने कंप्यूटर और या laptop में क्रोम ब्राउज़र के अंदर गूगल को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप गूगल सर्च इंजन के अंदर N S D L type करेंगे। उसके बाद सेकंड ऑप्शन जो आपको यहाँ पे मिल रहा है online PAN application N S D L, इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। टू ऑप्शंस आपको देखने के लिए यहाँ पर मिलेगा, अप्लाई online और रजिस्टर्ड यूज़र। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर रजिस्टर करना है और रजिस्टर करने के बाद ये फॉर्म फिलअप कर लेना है आपको सबसे पहले। तो यहाँ पे एप्लीकेशन टाइप में आप आएंगे और एप्लीकेशन टाइप में आने के बाद 49A का ऑप्शन आप चूज़ कर लेंगे। ये जो new PAN Indian citizen form 49A है इसे सेलेक्ट कर लेंगे। Then यहाँ पर जब आप सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इंडिविजुअल का ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन जो मिल रहा है इंडिविजुअल को सिलेक्ट कर लेंगे। Then scroll करके नीचे की तरफ आएंगे, टाइटल में चूज कर लेंगे, जो भी आप हैं, श्री हैं, स्मृति हैं या कुमारी हैं, जो भी आप हैं, मर्द हैं तो श्री का आप टाइटल चूज कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आप उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली बात है, last name, first name, middle name का बहुत सारे लोगों का तीनों नेम होता है, उसके हिसाब से अकॉर्डिंग चूज कर लेंगे। मेल नंबर वगैरह सारी चीज़ें फुलफिल करने के बाद आप यस कर लेंगे।
देन आपके सामने एक टोकन नंबर प्रोवाइड करा दिया जाता है, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे token number double zero six four nine वाला, ये आप कॉपी कर लेंगे। उसके बाद कंटिन्यू विथ पैन कर लेंगे। उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर हमेशा याद रखिएगा कि जब भी आपको आगे बढ़ना है तो आप पहले सेव ड्राफ्ट कर लेंगे। यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आप जो है ना, जो फर्स्ट ऑप्शन जो मिला था उसे सेलेक्ट करेंगे। देन वेदर पे यहाँ पर आप physical pan card मंगाना चाहते हैं तो यस करेंगे। उसके बाद Aadhar Number का लास्ट फोर डिजिट नंबर इसमें सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप एग्री कर लेंगे कि Pan card में वही फोटो चाहिए जो आपका आधार पर है, तो इस पे यस कर लेंगे ना, तो देन आपको फोटो अपलोड करना होगा, तो हम उसी को ऐड कर लेंगे। फिर उसके बाद आप जो भी डिटेल्स यहाँ पर हैं बाकी जो बच रहा है उनको फुलफिल कर लेंगे। उनको फुलफिल करने के बाद जैसे कि यहाँ पर अब जो है फादर नेम और मदर नेम आपको फुलफिल करना है, तो यहाँ पर हमेशा याद रहेगा कि लास्ट नेम पहले फिल कर देना है। जैसे कि फैयाज़ अहमद है तो अहमद को पहले डालेंगे, फैयाज़ को बाद में डालेंगे। मिडिल नेम अगर कुछ और है तो आप डाल सकते हैं। इसी तरह मदर नेम के अंदर भी शादमा खातून है तो खातून को पहले डालेंगे, शादमा को बाद में डालेंगे। मिडिल नेम अगर कुछ और है तो आप मिडिल नेम भी डाल सकते हैं। उसके बाद स्क्रॉल करके हम नीचे की तरफ आएंगे और इसी तरह मैंने जैसा कहा था कि सेव ड्राफ्ट पहले करना है, देन आपको नीचे की तरफ आकर के नेक्स्ट करना है। जब आप नेक्स्ट कर लेंगे यहाँ से आने के बाद तो फिर आपके सामने इस तरह के कुछ इंटरफेस आ जाएगा और सेकंड वाले ऑप्शन में आपको इनकम का सोर्स बताना है कि आप इनकम किस तरह के करते हैं। तो मैं स्टूडेंट हूं तो यहाँ पर मैं फिलअप करूंगा नो इनकम, लेकिन आप जो भी हैं उसी के अकॉर्डिंग जो है ना आप फिलअप कर लेंगे। तो चलिए मैंने नो इनकम को सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ पर एड्रेस आपको फुलफिल करना है, एड्रेस ऑफ फॉर कम्युनिकेशन और रेसिडेंशियल एड्रेस। तो यहाँ पर आपको एड्रेस डालने की जरूरत नहीं, रेसिडेंस एड्रेस वो आधार वाला ही एड्रेस यहाँ पर आपका ले लेता है। तो यहाँ पर हम वो सारी चीज़ें नहीं फुलफिल करेंगे। यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ डालेंगे कंट्री कोड, जो ऐसे यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे इंडिया। उसके बाद हमें mobile number अगर देना है तो mobile number जैसा कि पहले दिया था तो वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर जनरेट करके ले चुका है। यहाँ पर आईएसडी कोड अगर आप डालना चाहते हैं तो दे सकते हैं, जैसे कि फ़ोन टेलीफोन नंबर का कोड होता है वो एक्चुअली हम लोग को मालूम नहीं होता तो हम नहीं भी डाल सकते। उसके बाद फिर सेव ड्राफ्ट करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुल करके सामने आ जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ थर्ड ऑप्शन पे जब आप आते हैं तो यहाँ पर आपको ऊपर में जितने भी एरिया कोड, एओ टाइप, ये सब आपको कुछ भी नहीं फुलफिल करना। आप सीधे आएंगे इंडियन सिविलाइजेशन का सिटीजन को क्लिक करेंगे, उसके बाद स्टेट चूज करेंगे। जैसा कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ बिहार, क्योंकि मैं हूँ बिहार से, तो यहाँ मैं सेलेक्ट करता हूँ बिहार स्टेट। जब मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा अपना स्टेट, उसके बाद यहाँ पर हमेशा याद रखिए कि ज़रूरी नहीं है कि आपको अपना डिस्ट्रिक्ट या सिटी डालना है, बल्कि आप देखेंगे कि कहाँ पर जो है ना ये हमारा Pan card का जो ऑप्शन है वो चूज़ कर लेंगे। देख लेंगे आईटीयू वार्ड कहाँ पर है, तो मेरा आरा पड़ता है नज़दीक, तो मैंने आरा सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद मैं आगे बढ़ जाऊँगा और उसके बाद यहाँ पर जैसे ही आप जो है ना सेलेक्ट टिक करेंगे तो आप देखिए कि ऊपर में सारा वो डिटेल्स फुलफिल अपने आप ऑटोमेटिकली कर लिया। उसके बाद सेव ड्राफ्ट करने के बाद नेक्स्ट कर देंगे।
तो चलिए मैं कर चुका हूँ सेव ड्राफ्ट करने के नेक्स्ट। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का डिक्लेरेशन फॉर्म आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं फुलफिल करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर डिक्लेरेशन जो लिखा हुआ है नियाज अहमद, उसके नीचे की तरफ आना है और यहाँ सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आप खुद कर रहे हैं तो आप यहाँ पर दे देंगे जी हाँ। तो अगर कोई दूसरा कोई आपका नहीं कर रहा तो हम खुद ने किया है। फिर उसके बाद हम सेव करने के बाद आप यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो चलिए मैं सबमिट कर देता हूँ यहाँ से फॉर्म को। सबमिट करने के बाद आपके सामने इस तरह का फिर सरफेस आ जाएगा। फिर यहाँ पर जो आपको ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको आधार का फर्स्ट एट डिजिट नंबर आपको डालना है, उसके बाद नेक्स्ट कर लेना है। देन आपके सामने पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। पेमेंट वाले में आप सेकंड वाला ऑप्शन चूज करेंगे, online payment थ्रू पेटीएम। यहाँ अगर आप करते हैं तो आपको अदर कोई एक्सपेंस और खर्चा नहीं ज़्यादा पड़ता है, यानी कि जैसे कार्ड वगैरह से कोई दूसरी चीज़ से पे करेंगे तो वहाँ पे अलग ऑप्शन मिल जाता है। पेमेंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ I agree का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, देन प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस सामने आ जाएगा। फिर उसके बाद पे कंफर्म का ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे। तो चलिए मैं यहां से पे कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूं। उसके बाद आपके सामने इस तरह का जो इंटरफेस खुल करके आया है, यहाँ पर आप हर तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। पेटीएम के थ्रू कर सकते हैं, डेबिट कार्ड के थ्रू कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड के थ्रू कर सकते हैं, नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं और क्यूआर कोड के थ्रू भी कर सकते हैं, जो कि आपने अभी देखा। उसके बाद अगर डेबिट कार्ड डालना चाहे तो डेबिट कार्ड नंबर यहाँ डाल दे। तो चलिए यहाँ पर मैं जो ऑप्शन चूज करूंगा यूपीआई का चूज करूंगा। यहाँ पे आप यूपीआई का जो भी नंबर है, जो भी आप यूपीआई यूज़ करते हैं, फ़ोन पे है, गूगल पे है, डक पे है, जो भी है, आप वहां पर जो है फ़ोन नंबर डालेंगे, फिर पे का ऑप्शन पर डालेंगे। जब ये यूपीआई नंबर डालेंगे तो आपको याद रखना चाहिए जब भी यूपीआई नंबर डालेंगे उसके सिक्स मिनट के अंदर अंदर आपको वो एप्लीकेशन ओपन करना है और वहां जाकर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका पेमेंट ले लेगा। यहाँ मैंने यूपीआई के थ्रू किया इसलिए मेरे मोबाइल पे आया था, तो इस यहाँ से फिर कंटिन्यू कर लेंगे। कंटिन्यू कर लेने के बाद पेमेंट जब आपका क्लियर हो जाता है तो फिर उसके बाद आपके सामने इस तरह का सरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। देन आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन को यस करेंगे, यहाँ से टिक करेंगे। उसके बाद ऑथराइज यहाँ पर करना है। ऑथराइज करने के बाद ही, ऑथेंटिकेशन के बाद ही आप कंटिन्यू कर पाएंगे। तो मैं ऑथेंटिकेट कर चुका हूँ, उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। फिर उसके बाद आपको टू ऑप्शन यहाँ पर आप क्लिक करना है, कंटिन्यू ई के वाई सी। अब कंटिन्यू ई के वाई सी के अंदर आप जब खोलते हैं तो आपके mobile number पर एक ओटीपी जाता है, ओटीपी को यहाँ पर डालना है। ओटीपी डालने के बाद सबमिट करने के बाद कंटिन्यू ई साइन कर देना है आपको। फिर कंटिन्यू विथ ई साइन का ऑप्शन आ गया, यहाँ पर आप क्लिक कर लेंगे कंटिन्यू विथ ई साइन के ऑप्शन पर। देन आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पर आपको टर्म्स एंड कंडीशन को यस करना है। उसके बाद जो है Aadhar Number डालना है, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई ओटीपी कर लेना है। वेरीफाई ओटीपी आप जब कर लेते हैं तो आपके सामने फिर दूसरा प्रोसेस ओपन हो जाएगा, यानी कि आपका जो Pan card का जो अप्लाई करने का पूरा फुल प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। यहाँ से आप सेव कर सकते हैं, नेवर कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। उसके सामने के बाद ये जैसे क्लियर होता है उसके बाद डाउनलोड पीडीएफ का ऑप्शन पर आप क्लिक कर लेंगे। वो फॉर्म का पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ के थ्रू जो है इंटर कर सकते हैं, यानी कि इसका जो पासवर्ड होता है ना वो डेट ऑफ बर्थ होता है। फॉर एग्जांपल आपका डेट ऑफ बर्थ है बीस दो पंचानवे, तो आप डालेंगे बीस zero two nineteen ninety five. इसके बाद करने के बाद आप ओके कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं पासवर्ड डाल करके लॉगिन हो लेता हूँ। यहाँ पे अब मैं लॉगिन हो चुका हूँ और अब आप देख सकते हैं कि मेरा Aadhar Card का ही फोटो यहाँ पर ले चुका है और फुल डिटेल यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस तरह से आप Pan card के लिए इजी वे में घर बैठे मोबाइल से, laptop से और कंप्यूटर से कर सकते हैं 10 मिनट के अंदर। और आपको 2 घंटे के बाद जो है कभी-कभी आपको मेल प्रोवाइड करा दिया जाता है, कभी कोई अगर दिक्कत होती है तो आपको वेट भी करना होता है। और अगर 2 घंटे के अंदर आपका मेल आ गया तो उसमें आप देख सकते हैं कि आपका PAN Number अवेलेबल होगा। तो चलिए अब मेरे पास यहाँ पर 7 दिनों के बाद physical pan card आ चुका है, तो मैं उसको अब दिखाता हूँ। तो ये हमारा Pan card जो है आ चुका है, आप देख सकते हैं कि बाई कोरियर इस तरह से आया था। तो अब मैं इसको ओपन करके आपको दिखाता हूँ सारी चीज़ें। अब मैं इसको ओपन कर चुका हूँ, आप देख सकते हैं इस तरह पर मेरा PAN Number है, Pan card है, ये है income tax PAN services unit का लेटर, जो यहाँ पर पूरे फुल डिटेल्स यहाँ पर दिया रहता है। और आप यहाँ पे हिंदी में देख सकते हैं और उस साइड में आप इंग्लिश में देख सकते हैं। इसी फॉर्मेट में आपका आता है, ये फाइल है ये। और उसी के साथ हमारा ये Pan card है जो कि physical Pan card जो 7 डेज़ के अंदर आ चुका था ऑलरेडी। तो अब मैं इसको भी ओपन करके आपको दिखाता हूँ और यहाँ पर आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि यहाँ पर आपको सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाती हैं। यहाँ पर आपको जो है ना क्यूआर कोड देखने के लिए मिल रहा होगा, उसी के साथ आधार पर फोटो था वो मिल गया देखने के लिए, और उसी के साथ नेम होते हैं कि इस कार्ड के ऊपर नेम और फादर नेम है, डेट ऑफ बर्थ है, और यहाँ पर PAN Number हमारा है और साइन वगैरह भी सारी चीज़ें मिल चुकी हैं। तो आप देख सकते हैं कि घर बैठे आप कितने ईजी वे में Pan card को मंगा सकते हैं।